हेलो स्टूडेंट, आज हम कक्षा छः के विद्यार्थियों के लिए हमारे अतीत की पुस्तक के अध्याय क्या, कब, कहाँ और कैसे का अध्ययन करेंगे। बच्चों, हम मनुष्य के बारे में जो जानकारी हम कर सकते हैं, व्हाट किसके द्वारा, भोजन फूड के द्वारा, क्लोथ कपड़ों के द्वारा, हाउस मकान के द्वारा। देखिए, इन तीन चीजों के से हम मनुष्य के बारे में सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अब देखिए दूसरा, भारत के लोग कहाँ रहते थे प्राचीन काल में या अतीत में। देखिए, भारत के लोग नर्मदा नदी के तट पर, दूसरा उत्तर प्रदेश की सुलेमान की पहाड़ियों में, तीसरा उत्तर पूर्व में गारो और मध्य में विंध्याचल पर्वत या पहाड़ियों में रहते थे। अब आगे आता है देश का नाम। अब देखिए, हमारे देश के लिए हम प्राय इंडिया तथा भारत जैसे नाम का प्रयोग करते हैं। तो बच्चों, आप जान लें इंडिया शब्द कहाँ और से आया है, कैसे। इंडिया शब्द इंडस से लिया गया है या इंडस से निकला है, जिसे संस्कृत में सिंधु कहा जाता है। सिंधु क्या है? हमारे देश में एक नदी भी है। अब आता है हम अतीत को कैसे जानें या अतीत के बारे में हम कैसे जानकारी प्राप्त करें। तो देखिए, अब अतीत के बारे में हमें जो जानकारियां प्राप्त होती हैं वो बच्चों हम कई तरह से जानकारियों को प्राप्त हम कर सकते हैं। इनमें से एक तरीका क्या है? एक तरीका क्या है? अतीत में या प्राचीन काल में लिखी गई जो पुस्तक हैं उन पुस्तकों को ढूंढना और उन पुस्तकों को पढ़कर हम क्या कर सकते हैं, हम जानकारियां प्राप्त कर सकते हैं। देखिए, ये पुस्तकें क्या थी, प्राचीन काल की पुस्तकें क्या थी, जैसे आज आपकी पुस्तकों में छापी गई हैं प्रेस के द्वारा, तो ऐसे पहले उन पुस्तकों को छापा नहीं जाता था। इन पुस्तकों को हाथ से लिखा जाता था और हाथ से लिखी कारण इन पुस्तकों को पांडुलिपि कहा जाता था। अब देखिए पांडुलिपि क्या है। अब पांडुलिपि आ गया, पांडुलिपि क्या है? देखिए, पांडुलिपि को अंग्रेजी शब्द मैन्यूस्क्रिप्ट, क्या है, मैन्यूस्क्रिप्ट के नाम से या मैन्यूस्क्रिप्ट शब्द का अंग्रेजी भाषा में प्रयोग किया गया है। और देखिए, मेनू शब्द है लैटिन भाषा का और मेनू शब्द का अर्थ होता है हाथ या हाथ से से निकला या हाथ से लिखा गया। अब देखिए, अब आगे आता है पांडुलिपियां क्या हैं। पांडुलिपियां प्राय देखिए ताड़पत्र, ये हिमालय क्षेत्र में ताड़पत्र होते हैं। उगने वाले भुर्ज नामक पेड़ की छाल से विशेष तरीके से तैयार भोजपत्र पर लिखी जाती हैं। क्या लिखी जाती हैं? ये पांडुलिपियां लिखी जाती हैं। अब आता है दूसरी जानकारी, पहली जानकारी हम पांडुलिपि से, दूसरी अभिलेख से। अभिलेख क्या है? ऐसे लेख पत्थर अथवा धातु जैसी कठोर चीजों पर जो उत्कीर्ण की जाती हैं, उनको हम जो उन जानकारियों को अभिलेख कहते हैं। अब आगे आता है तीसरे हम अतीत के बारे में जानकारी करते हैं, पुरातत्व। पुरातत्व क्या है? जो प्राचीन काल के जो सामान मिलते हैं, औजार, हथियार, बर्तन, आभूषण, सिक्के और इसके अलावा अस्त्र शस्त्र, बहुत सारी चीजें ये जो मिलती हैं, ये पुरातत्व आती हैं। इनके बारे में हम बच्चों अतीत की जानकारी हम प्राप्त करते हैं। अब आगे आता देखिए तिथियां। हम तिथियों के बारे में, तिथियों का क्या महत्व है हमारे जीवन में। देखिए, हम तिथियों की गणना या गिनती हम कैसे कहें, तिथियों की गणना हम ईसा मसीह के जन्म से करते हैं। जैसे 2000 जो वर्ष की हम गणना कर रहे हैं तो 2000 वर्ष का तात्पर्य क्या है? ईसा मसीह जन्म के बाद का समय है, उसको हम 2000 वर्ष के रूप में गिनते हैं। जन्म से पहले की तिथियों की गणना ईसा पूर्व और जन्म के बाद की तिथियों की गणना ईसा पश्चात के रूप में करते हैं। किसके जन्म के? ईसा मसीह के जन्म के बारे में जो है, या ईसा मसीह के जन्म के पश्चात या ईसा जन्म के मसीह के पहले। अब देखिए चार्ट से हम समझा सकते हैं। देखिए ईसा मसीह के हैं जन्म, इससे पहले की तिथियां ईसा पूर्व और इससे बाद की तिथियां हैं ईसा पश्चात। देखो इनको अंग्रेजी में अलग-अलग कहा जाता है, जैसे बीसी, बीसी का अर्थ है बिफोर क्राइस्ट, ईसा पूर्व, और फिर दूसरा करा जाता है एडी, एडी का तात्पर्य एनो डोमिनी, ईसा मसीह के जन्म के बाद। अब देखिए पूरे संसार में तो जो पहले इन वर्षों का प्रयोग किया जाता रहा है, हमारे भारतवर्ष में इस कैलेंडर का प्रयोग 200 वर्ष पूर्व आरंभ हुआ है। तो देखिए क्या, कब और कहाँ कैसे जानो, ये अध्याय था। आओ बच्चों, अब हम याद करें सुमूलित करके। देखिए उनको ठीक मिलान करके, जैसे नर्मदा पहला बड़ा राज्य है, मगध शिकार तथा संग्रहण, गारो की पहाड़ियां लगभग 2500 वर्ष पूर्व के नगर, सिंधु तथा उसकी सहायक नदियां आरंभिक कृषि, गंगा घाटी प्रथम नगर। इनको हमें सुमूलित करना है, इनको मिलान करना है। सही सही मिलान का उत्तर क्या है? नर्मदा, शिकार तथा संग्रहण, मगध पहला बड़ा राज्य है, गारो की पहाड़ियां आरंभिक कृषि, सिंधु तथा उसकी सहायक नदियां प्रथम नगर, गंगा घाटी लगभग 2500 वर्ष पूर्व के नगर। ये सुमेलित ठीक उत्तर हैं। तो बच्चों इसको आप अपना अध्ययन करें।